सबको मेरी नमस्ते मित्रों आज हम वैदिक मैथ्यम्टिक्स में त्री डिजिट्स का स्केर करेंगे हम पहले टू डिजिट्स का स्केर कर चुके हैं करने से पहले एक पर रिवाइज कर लेते हैं त्री दिजिट्स में हमने क्या किया था इसца 45 का स्केर करना है यह डूप्लेक्स में तर रहे व् いम्टिक्स करेंगे रहाम अधिजिय्ट्स का है हमने इस टिजित्स का स्केर क्या स्केर करना हि तो हम square करते हैं और two digit का duplex करना है तो हम इनको multiply करके 2 से और multiply करते हैं यहनि 4 into 5 into 2 तो हमारे पास आया 40 और एक digit कहीं हो गया आप three digit का duplex कैसे करते हैं पहले यह देख लेंकि हम square कैसे करना एक digit का duplex क्या 5 का duplex 25 यहनि 5 लिखेंगी और 45 का duplex हमारे पास आया 40 इस वह 2 add करा तो 42 और carry 4 और 4 का duplex हुआ 16 16 प्लस 4 20 तो हमारे पास जो answer है 2025 यह duplex method से कई method है इसके करने के लेकिन हम duplex method से करेंगे आज और अब है three digit का duplex कैसे होता है वो देख लें क्योंकि इसमें one और two digit का duplex तो हम कर चुके हैं अब three digit का duplex कैसे करेंगे एक्जाम्पल लें हम हम जो है टू डिजिट का duplex से तो आप जानते ही हैं three digit का duplex के लिए हम कैसे करते हैं लेट आस टेक एक्जाम्पल एक्जाम्पल डुपलेक्स ओफ त्री डिजिट त्री डिजिट का कैसे करते हैं मालिज यह आप करना चाहते हैं four one three का duplex करना चाहते हैं तो इसका तरीका क्या होगा हम एक्स्टीम डिजिट का पेर बनाएंगे और पेर बनाते हैं आप जानते हैं जैसे आपने यहां इनको आपस मुल्टिप्लाई करकी two से किया था इसे प प्लस जो एक डिजिट होता है एक डिजिट बज गया है हमारे पास one तो इसक जैसे आप जानते हैं एक डिजिट में हम स्केर करते हैं तो यहां पर one का स्केर हो जाएगा तो हमारा आंसार है four three था 12 to 24 प्लस one square one हमारे पास result आया 25 तो अब भी देखेगा extreme का हम पेर दोनकिकल पेर माने इखनाते हैं तो इस परकार साब एक जाम पर लेते हैं 2,1,5 इसका हम क्या करेंगे पताइए इसका δुफ में तो 25 इंटू 2 प्लस 1 स्केर करना है तो क्या क्या आंसरा है मारे पास 20 तो क्या एक हमारे पास 21 इसका प्लस 1, 21, और इसका स्केर करना है तो आप कैसे करेंगे हम 3D का डारेक्ट आंसर लिख सकते हैं माली जी आपने स्केर करना है स्केर आफ 2, 3, 4 का स्केर करना है तो इसमें हम कैसे करते हैं पहले एक डिजिट का डुपलिक्स करना है फिर 2 डिजिट का डुपलिक्स करना है फिर त्री डिजिट का डुप्लेक्स करना है और फिर जो है यह हमारा फर्मुला है वन डिजिट टू डिजिट फिर त्री डिजिट और फिर त्री डिजिट के बाद फिर टू डिजिट एंड फिर वन डिजिट ऐसे हम इसको डुप्लेक्स करते हैं तौं दियोग करते हैं वेच वान टू थीजिट होते हैं तो चाह डिजीट चाना फिर वापिस चाह dudgenals वान उम्फ receptive उड़ीजिट चाना चाह तो चाहर जिट्र टाना one डिजीट टू यह वाला वमन्स प्लाण चोड़ेँगे और कि उसके बाद एक डिट यहने टू आ जाएगा आप जानता ही है आप कैसे डुप्लेक्स करना होता है फोर का डुप्लेक्स क्या होगा पताइए तो हमारे पास है फोर पोधा 66 लिखेंगे और carry 1, 34 का डुप्लेक्स का है, 3 for them, 12 into 2, 24 प्लस 1, 25, carry 2, फिर 3 डिजित का डुप्लेक्स अभी आपके साथ डिसकस हुआ है, 4 to the 8, 2, 16, 15 plus 9, 25, 25 plus 2, 27, तो हमारी पास 2 carry है, 3 to the 6, 2 to the 12, 12 plus 2, 14, carry 1, फिर 2 का डुप्लेक्स 4, प्लस 1, 5, तो हमारी पास यांसर है, फिर देख लिए, 4 का डुप्लेक्स, 6, 16, 15, और 3, 4 का डुप्लेक्स 24, प्लस 1, 25, और 2, 3, 4 का डुप्लेक्स 24, प्लस 1, 25, और 2, 3, 4 का 4 to the 8, 2, 16, प्लस 9, 25, प्लस 2, 27, 2 carry, 3 to the 6, to 12, प्लस 2, 14, 4 लिएक्स है, 1 carry, and 2 to the 4, प्लस 1, 5, तो हमारी पास 5, 4, 7, 5, 6, let us take more example, 4, 5, 1, square, so इसमें क्या करेंगे, हम इसमें भी डिरेक्स करेंगे, 1 का डुप्लेक्स क्या होगा, 1, 51 का डुप्लेक्स क्या होगा, 10, carry 1, 4, 5, 1 का डुप्लेक्स क्या होगा, 4, 1, 4 to the 8, प्लस 25, 33, प्लस 1, 34, 34 का 4 लिखेंगे, carry 3, और 45 का डुप्लेक्स करेंगे, तो क्या होगा, 40, 40 प्लस 3, 43, and carry 4, प्लस 4 का डुप्लेक्स करेंगे, 16, 16, प्लस 4, 20, यह हमारा अंसर आ है, इसे प्रकार करेंगे, एक होल जांपर लेते हैं, 7, 2, 3, square, तो देखिएगा, पहले क्या करेंगे, 3 का डुप्लेक्स, कितना आया, 9, फिर 23 का डुप्लेक्स, 3 to the 6 to 12, 1 carry, then 7, 23, 7, 3 to the 21, 42, 42, प्लस 4, 46, प्लस 1, 47, फिर 4 carry, फिर 72 का डुप्लेक्स, 7 to the 14 to 28, प्लस 4, 32, फिर 3 carry, 77, 49, फिर 3, 52, प्लस 3, 52, तो अमारे पास जो आंसर है, 4, 2, 2, 7, 2, 9, तो आप और इस प्रकार से square कर सकते हैं, अपने कोई भी 3 digits का number लेकर के, हम जो है, इतनी ज़्यादा practice करते जाएंगे, हमारी speed उतनी बढ़ती जाएगी, और जब हम speed बढ़ेगी, तो हम fastly solve करेंगी, तो competitive exam हो, चाहे हमारे कोई दूसरा exam हो, तो हम fastly करेंगे, इससे intelligence बढ़ेगी, क्योंकि यह oral calculation है, आप सी dance लिख रहे हैं, तो हम बहुत ही, हमारे लिए यह easy और बहुत interesting यह हमारे लिए topic है, तो हम सभी के साथ यह topic discuss करें, और उको भी train करें, इस यह वीडियो को आप ज़्यादा लोगों को share करें, subscribe करें, like करें, और next video लेकर के जल्दी मैं आऊंगा आपके सामने यह वीडियो देखने के लिए हैं, धन्यवादू.